नमस्कार साथियों, percentage की इस नई क्लासेस में पुनः आपका स्वागत है। आज की क्लासेस में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है लेस देन और मोर देन पे आधारित प्रश्न, यानी प्रतिशत कम और ज़्यादा पर आधारित प्रश्न। इसके बेसिक से एडवांस तक की सारी पढ़ाई हम करेंगे और वो भी क्वेश्चंस के माध्यम से, जहाँ जहाँ कॉन्सेप्ट समझने की होगी वहाँ कॉन्सेप्ट भी समझेंगे। सबसे पहले हम 22 नंबर से हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमने 21 तक आपको पिछले सारे वीडियोज़ में बता रखा है। साथियों, जब भी लेस देन और मोर देन के सवाल को बनाएँ तो आप से से सबसे पहले तो कोशिश करें कि आप हिंदी में क्वेश्चंस को पढ़ें। एस इस क्वेश्चंस को सिर्फ और सिर्फ मैं यही कह रहा हूँ कि लेस देन और मोर देन के क्वेश्चंस में हिंदी में क्वेश्चंस पढ़ें, क्योंकि वहाँ बहुत अच्छे से से लिखा होता है, ठीक है। तो जहाँ एक्स वाई से छः गुना बड़ा है, यहाँ लिखा हुआ है, आप अपने क्वेश्चंस में देखिए, तो आपको क्या करना है, अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट करना है से से, ठीक है, जिनसे से लिखा हुआ है वहीं से क्वेश्चन स्टार्ट करना है। तो चूंकि y से बात करनी है तो x y से, तो y के लिए अगर हम एक रखें तो x हो जाएगा छः, क्योंकि ये छः गुना बड़ी है। और आपसे ये पूछा जा रहा है y x से कितने प्रतिशत कम है, तो यहाँ जो किससे तुलना करने की बात की जा रही है, x से किसकी, y की, तो x minus y into hundred की पूछ रहा है आपसे, ठीक है। क्यों क्यों मैंने डिनोमिनेटर में यहाँ x रखा, क्योंकि ये x से पूछ रहा है कितने प्रतिशत कम है, और कम के लिए आपको डिफरेंस देखना पड़ता है। कम जहां भी कम लिखा हो तो ये डिफरेंस ही है, ठीक है, अंतर को ही कम कहते हैं दूसरे भाषा में। अब आप देखिए कि चूंकि आप में देखेंगे कि इसमें डिफरेंसेस कितने की है, पाँच की है। किन से पूछा जा रहा है, x से पूछा जा रहा है, तो x के जगह छः लिखेंगे, ठीक है। पाँच बाई छः कितना प्रतिशत हुआ, आपको पता है साथियों कि एक बाई छः को जब मैंने आपको फ्रैक्शंस बताया था तो वो हम लिखते थे सोलह पॉइंट छः छः परसेंट लिखते थे या नहीं लिखते थे। अब पाँच बाई छः यानी इसको पाँच से गुना करने की बात की जा रही है, तब तो ये पाँच बाई छः होगा, ठीक है। तो सोलह पंचे अस्सी मतलब तिरासी पॉइंट तीन तीन जो होगा वही उत्तर इसका होगा, ठीक है। आप देखेंगे सो तिरासी पॉइंट तीन तीन इसका सही उत्तर है। अब अगले क्वेश्चंस पे आते हैं। अगले क्वेश्चंस में साथियों इन्होंने ये कहा है कि ए बी से 20 प्रतिशत कम है। अब 20 प्रतिशत बराबर मैंने आपको पहले भी बताया है कि 20 प्रतिशत बराबर होता है एक बाई पाँच। अब चूंकि 20 से 20 प्रतिशत कम है तो सबसे पहले हम मुझे बी लिखने चाहिए और फिर ए लिखने चाहिए। और अगर मैं बी की वैल्यू पाँच लिख रहा हूँ, ठीक है, मैंने बी क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ बी से तुलने की बात थी इसलिए मैंने मुझे बी पहले लिखने पड़ी, ठीक है।
ए बी से 20 प्रतिशत कम है, यानी कि ए की वैल्यू चार हो जाएगी। साथियों, ए से जुड़ी हुई कोई और इंफॉर्मेशन है क्या? इन्होंने कहा कि डी और ए के आपसी संबंध है, वो ये कि डी जो है वो यदि डी ए से 25 प्रतिशत कम हो, यानी डी ए से 25 प्रतिशत कम हो, किससे? ए से, ठीक है। तो 25 प्रतिशत बराबर मैंने आपको क्या बताया था साथियों, वो होता है वन बाई फोर। तो अगर मुझे ये यहाँ ए की वैल्यू अगर मैं यहाँ चार रख दूं तो मुझे डी की वैल्यू कितनी रखनी पड़ेगी? तो आप कहेंगे कि सर डी की वैल्यू जो है आपको तीन रखने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा कि 25 प्रतिशत कम है और 25 प्रतिशत बराबर एक बाई चार। साथियों, डी और सी का आपस में कुछ रिलेशनशिप है क्या? कह रहा है कि सी जो है वो डी से 30 प्रतिशत अधिक है। किससे? डी से। तो डी की वैल्यू पे अगर मैं 10 रखूं तो सी मुझे क्या रखना पड़ेगा? तो इन्होंने कहा कि सी आपको रखना पड़ेगा 13, क्योंकि 10 प्रतिशत तीस प्रतिशत बराबर कितना हो जाता है? तीन बाई दस। ठीक है, क्लियर है ये बातें। अगर मुझे आपसे पूछनी हो कि इनको इक्वेट करके बताओ, यानी B is to A is to D is to C, तो आप क्या कैसे इक्वेट करेंगे? तो आपको आपने सबसे पहले तीन रेशियो को अलग-अलग लाइन में लिखा या नहीं लिखा? ठीक है, लिख दिया। अब साथ वाली संख्याओं को आप उसके कॉलम में भरेंगे। अब देखिए इस कॉलम में, इस कॉलम में क्या कोई संख्या है? कुछ नहीं है, तो इसकी साथ वाली संख्या क्या है? चार है, तो यहाँ भी चार जाएगा और यहाँ भी चार जाएगा। अब देखो इस बॉक्स में क्या है, इसके बगल की संख्या यहाँ तीन है। इस बॉक्स में क्या भराएगा, तो इसके बगल की संख्या क्या है? चार। यहाँ दो बॉक्स खाली हैं, यहाँ क्या भराएगा? दस और दस। अब मुझे आपको बताना है ये चीज़ कि साथियों आप ये देखेंगे कि आपके जो ऑप्शंस है उसमें सी और बी के ही संबंध से, से क्वेश्चंस पूछे गए। देखिए सी और बी के संबंध से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो मुझे सी और बी के ही संबंध से क्वेश्चंस निकालने पड़ेंगे, यानी ए और डी मेरे किसी काम का नहीं है। सी और बी में अगर मैं ये चार चार को काट दूं तो क्या आपको कोई तकलीफ? कहेंगे नहीं। तो यानी ये हो गया पचास और ये हो गया उनचालीस। ठीक है, इसका मतलब ये हो गया साथियों कि B is to सी यानी बी बाई सी बराबर हो जाएगा पचास बाई उनचालीस। ठीक है, तो मुझे अगर सी बराबर करना हो तो सी बराबर उनचालीस बाई मैं पचास कर सकता हूं इंटू बी, यानी उनचालीस बी इंटू पचास बाई पचास, या इसको मैं अगर दो, दो से गुना करूं तो मैं इसको लिख सकता हूं सौ बाई अठहत्तर बी, या मैं इसको लिख सकता हूं सी बराबर पॉइंट सेवन एट बी, जो मेरा उत्तर सी होगा। ठीक है, सी बराबर पॉइंट सेवन एट बी, यही इन चारों उत्तर में सही है। चौबीसवें नंबर पे आते हैं। इन्होंने कहा कि ए की आय बी की आय से चालीस प्रतिशत अधिक है। ठीक है, चालीस प्रतिशत बराबर क्या होता है? दो बाई पांच। अब ठीक है, तो ए की आय बी की आय से चालीस प्रतिशत अधिक है। ए की आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती है और बी की आय में चालीस प्रतिशत की वृद्धि होती है। अब ऐसे मान लो कि बी की आय हम मान लेते हैं, बी की आय मानते हैं सौ, तो ए की आय कितनी हो, हो जाएगी? एक सौ चालीस। क्लियर है। अब ए की आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, कितने, किसकी आय में? ए की आय में। तो एक सौ चालीस का पच्चीस प्रतिशत कितना होगा? एक सौ चालीस गुना वन बाई फोर करना पड़ेगा इसको। चार से काटो, चार तिया बारह, दो जीरो चार पंचे बीस, यानी कि ए की आय में कितनी वृद्धि हुई? पैंतीस की। और बी की आय में इन्होंने कहा कि चालीस प्रतिशत वृद्धि करनी है, तो इसमें कितनी कितनी वृद्धि होगी? चालीस वृद्धि होगी। ठीक है, अब कह रहा है ए और बी की संयुक्त वृद्धि कितनी हुई? ठीक है, तो संयुक्त वृद्धि कितनी होती है? टोटल वृद्धि यानी ए प्लस बी की वृद्धि, यानी A plus B by total पुरानी जो, यानी ए प्लस बी की जो टोटल वृद्धि है by A plus B into hundred, यही पूछा जा रहा है। टोटल ए और बी में वृद्धि कितनी हुई? ए में वृद्धि हुई पैंतीस की और बी में वृद्धि हुई चालीस की, डिवाइडेड बाई एक सौ चालीस बाई सौ यानी दो सौ चालीस गुना सौ, यानी कि अगर मैं इसको और यहाँ लिखूँ तो यहाँ लिख सकता हूँ मैं पैंतीस प्लस चालीस बराबर पचहत्तर डिवाइडेड बाई दो सौ चालीस इंटू सौ मेरे को लिखना चाहिए। ये जीरो से जीरो गया, ठीक है, ये ये पाँच और ये बारह, पाँच पचे पच्चीस, सात पचे पैंतीस, दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर बाई बारह, तीन सौ पचहत्तर बाई बारह तो बारह तिया छत्तीस और बारह का बारह यानी इकतीस पॉइंट दो पाँच होगा इसका आंसर। देखिए ए बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक है, सो पच्चीस प्रतिशत बराबर क्या होता है? वन बाई फोर। तो ए बी से, सो मुझे यहाँ क्या लिखनी चाहिए? बी और ए लिखनी चाहिए। पच्चीस प्रतिशत अधिक है यानी बी अगर चार है तो ए पाँच होगा। अब बी और सी का रिलेशनशिप है तो अब मुझे यहाँ सी लिखनी चाहिए, हाँ या ना? सी से चालीस प्रतिशत कम है, बी सी से चालीस प्रतिशत कम है, तो चालीस प्रतिशत बराबर क्या होगा? दो बाई पाँच होता है। अब सी से इसका मतलब ये पाँच जो वैल्यू सी का है चालीस प्रतिशत कम है, यानी कि ये होगा तीन।
यानी बी होना चाहिए तीन। अब सी और डी का आपस में संबंध है तीस प्रतिशत का। अगर मुझे यहाँ डी लिखना हो, सी और डी का संबंध तीस प्रतिशत का, तीस प्रतिशत बराबर होता है एक बाय तीन बाय दस। तो सी डी से, तो डी अगर मैं यहाँ लिख देता हूँ दस, तो मुझे यहाँ तीस प्रतिशत अधिक है, तो सी कितना हो जाएगा तेरह। अब मुझे इसको पूरा बनाना है तो आप यहाँ देखिए कि ये इस यहाँ के दो कॉलम में दो बॉक्स यहाँ खाली हैं इस रो में, इस रो में एक बॉक्स यहाँ खाली है, इस रो में एक बॉक्स यहाँ खाली है, यहाँ दो दो बॉक्स यहाँ खाली। अब आप देखिए यहाँ क्या लिखाना चाहिए, चार चार, यहाँ इसके साथ वाली संख्या यहाँ पाँच होगी, इसके साथ वाली संख्या यानी यहाँ होनी चाहिए तीन, यहाँ तेरह और यहाँ होने चाहिए तेरह। अब मुझे क्या कह रहा है कि ए और डी में संबंध बतानी है। ए और डी में आप देखिए इसको, इसके कोई काम नहीं है, ये पाँच से पाँच कट जाएगा। ए और डी को अगर हम ए और डी को अगर सिर्फ कंपेयर करना है, ये पाँच से पाँच कट गए, क्या और भी कुछ कट सकते हैं? नहीं। तो यहाँ हो जाएगा चालीस और यहाँ हो गया उनचालीस। आपसे ये पूछ रहा है कि ये बताओ कि ए जो है वो डी से कितने प्रतिशत कम है, किससे? डी से। तो डी नीचे आएगा यानी चालीस, और इनमें से डिफरेंसेस कितना है, कितने प्रतिशत कम है, एक इंटू सौ, दस बाई चार यानी पाँच बाई दो, पाँच बाई दो को कितना कहेंगे, ढाई कहेंगे। तो so your answer would be ढाई। इसके बाद आते हैं छब्बीसवें नंबर पे। कहता है दो संख्याएँ हैं जो तीसरी संख्या से, तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा तीसरी संख्या, सेकेंड संख्या, फ़र्स्ट संख्या। तीसरी संख्या को अगर मैं सौ मान लूं तो ये कह रहा है दो संख्याएँ हैं जो तीसरी संख्या से क्रमशः तीस प्रतिशत और पचास प्रतिशत, सॉरी साठ प्रतिशत अधिक है। ठीक है, यहाँ साठ होगा, ठीक है, यहाँ साठ प्रतिशत अधिक है, तो यानी ये एक सौ तीस हो जाएगा और ये एक सौ साठ हो जाएगा। ठीक है, तो आपको कह रहा है पहले दो संख्याओं का अनुपात बताइए, तो एक सौ तीस बाई एक सौ साठ करना है, तो अनुपात कितना होगा, तेरह अनुपात सोलह। ये तो आसान सा प्रश्न था। देखिए तेरह अनुपात सोलह है आंसर आपका। सत्ताईसवें नंबर पे आते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन। इसमें ये, इन्होंने ये कहा कि एक मेज की कीमत एक कुर्सी की कीमत से 200 प्रतिशत अधिक है, तो किसकी कीमत, किसकी कीमत से, कुर्सी की कीमत से। तो मुझे कुर्सी से स्टार्ट करना पड़ेगा, तो मुझे सबसे पहले लिखना पड़ेगा कुर्सी। ठीक है, तो कुर्सी को अगर मैं एक मानूं तो मुझे मेज को कितने मानने पड़ेंगे, तीन। मुझे मेज को कितने मानने पड़ेंगे, तीन मानने पड़ेंगे।
और एक कुर्सी की कीमत अलमारी की तुलना में 20 प्रतिशत कम है। एक कुर्सी की कीमत अलमारी की तुलना में 20 प्रतिशत कम है। साथियों 20 प्रतिशत बराबर होता है एक बाई पाँच। अब अलमारी की तुलना में, यानी अलमारी से, तो अलमारी यहाँ लिख लेते हैं, अलमारी अगर पाँच होगा तो कुर्सी होगा चार। अब आप आइए इसको अगर मैं इक्वेट करूँ मेज, कुर्सी और अलमारी की रेशियो, तो यहाँ कितने आने चाहिए? एक। इस बॉक्स में क्या लिखाना चाहिए? एक। और इस बॉक्स में क्या लिखाना चाहिए? चार। यानी बारह इस टू चार इस टू पाँच की रेशियो है। अब इसमें यह कहा जा रहा है कि जो मेज है और जो कुर्सी है, इन दोनों की कीमतों में 25-25 प्रतिशत की वृद्धि होती है, यानी वन बाई चार, वन बाई चार की वृद्धि होती है। यानी यहाँ तीन यहाँ बढ़ता है, एक यहाँ बढ़ता है, ठीक है। सॉरी, कमी हो रही है, ये वृद्धि नहीं, यहाँ कमी। यहाँ इन्होंने कहा कि मेज और कुर्सी की कीमत में 25 प्रतिशत कम हो रही है, ठीक है। तो यहाँ जो है मुझे यहाँ लगाना पड़ेगा माइनस, ठीक है, कहाँ गया, मुझे यहाँ लगाना पड़ेगा माइनस, तो ये माइनस होगा, ठीक है। और यहाँ इन्होंने कहा कि 25 प्रतिशत वृद्धि हो रही है अलमारी की कीमत में, एक अलमारी की कीमत में 25 प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो 25 प्रतिशत बराबर वन बाई फोर यानी कि प्लस वन पॉइंट टू फाइव की वृद्धि हो रही है। क्लियर है ये। अब इन्होंने ये कहा कि अच्छा एक बात आप ये बताओ कि चार टेबल हैं, पाँच कुर्सी है और आठ अलमारी है, उनकी कुल लागत में कितनी जो है वो चेंजेस आएँगे। तो सबसे पहले आप इसको देखो कि चार टेबल, तो चार टेबल में जो है minus three into four plus कितने, कितनी कुर्सियाँ हैं, पाँच कुर्सी है, तो पाँच कुर्सी के लिए कितना होगा माइनस वन इंटू फाइव, और इसमें आठ अलमारी है, आठ अलमारी है तो plus one point two five into eight, ठीक। यानी कि ये चेंजेस टोटल ओवरऑल चेंजेस कितने आए हैं, माइनस बारह माइनस पाँच प्लस दस, यानी माइनस सत्रह प्लस दस बराबर माइनस सात के ओवरऑल चेंजेस आए हैं। और टोटल जो कुर्सी, मेज और अलमारी की कीमतें थी, तो आप देखिए जो बारह कीमतें थी वो एक की थी, तो, तो पूरे की कीमतें मतलब बारह एक की थी, तो चार टेबल की कीमतें कितनी होंगी, बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, ये टेबल की कीमत है। अगर मुझे चेयर की कीमतें देखनी है तो चेयर की कीमतें, एक चेयर की कीमत थी शुरू में चार, और इसमें शुरुआत में पाँच कुर्सी की कीमत जो है वो कितनी हो जाएगी, बीस। और अगर मुझे अलमारी की कीमत देखनी हो तो अलमारी जो है वो पाँच है और उसमें चूँकि मुझे आठ अलमारी लेनी है तो वो होगा चालीस, यानी कि पूरा कितना हो जाएगा एक सौ आठ, ठीक है। सो एक तो डिक्रीज हो रहा है, टोटल डिक्रीज हो रहा है माइनस सात का, कितने पे? एक सौ आठ पे, ये कितना प्रतिशत हुआ? तो percentage डिक्रीज अगर मुझे खोजनी हो तो माइनस सात बाई एक सौ आठ इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो गया पच्चीस, चार से चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है। तो ये हो गया पच्चीस इंटू सात, एक सौ पचहत्तर बाई सत्ताईस, एक सौ पचहत्तर बाई सत्ताईस बराबर होता है सिक्स पॉइंट फाइव के लगभग, मैं कह रहा हूँ लगभग, ठीक है। इसके बाद हम आगे आते हैं, यानी कि your answer would be six point five, यानी ए होगा डिक्रीज इन सिक्स पॉइंट फाइव। कह रहा है कि ए की आय बी की तुलना में चालीस प्रतिशत कम है, बी की तुलना में यानी बी से चालीस प्रतिशत कम है, ठीक है। तो अगर मुझे बी लिखना हो और ए लिखना हो और मैं यहां लिख दूं कि बी की तुलना में चालीस प्रतिशत कम है, तो बी अगर ए अगर सौ है, सॉरी बी अगर सौ है तो ए कितना होगा, चालीस प्रतिशत कम, यानी ए होगा साठ। यदि ए की आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, ए की आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि मतलब यानी यहाँ पंद्रह बढ़ रहा है, क्यों पच्चीस प्रतिशत? कि साठ का पच्चीस प्रतिशत मतलब साठ का वन बाई फोर यानी पंद्रह, और बी की आय में चालीस बढ़ रही है मतलब यहाँ इसको बढ़ाना है, सौ का चालीस मतलब यहाँ चालीस ही बढ़ रहा है, ठीक है। अब कह रहा है कि ओवरऑल जो है वो वृद्धि कितनी की हुई, ओवरऑल वृद्धि हो रही है पचहत्तर की, सॉरी चालीस दस, सॉरी पचपन की ओवरऑल वृद्धि हो रही है, कितने पे, ओरिजिनल कितनी थी एक सौ साठ, तो percentage कितना हुआ, इंटू सौ करना है तो जीरो जीरो, ये आठ और ये पाँच, ठीक है। पाँच से करेंगे हम कितना होगा, पाँच पचे पाँच पचे पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस दो सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर बाई आठ, दो सौ पचहत्तर बाई आठ को करेंगे आठ त्री चौबीस, चौबीस तीन पाँच आठ चौका बत्तीस, बत्तीस चौंतीस पॉइंट चौंतीस का है ये डी होगा। So your answer would be D चौंतीस पॉइंट थ्री एट, क्लियर है, your answer would be D चौंतीस पॉइंट थ्री एट। फिर से अगर आपको इसको समझना है कि ए की आय बी की तुलना में 40 प्रतिशत कम है, यानी कि अगर मैं बी की आय की तुलना में या से लिखा हो, ये दोनों सेम ही है, तो अगर बी की आय मैं 100 लिख दूं तो ए की आय मुझे क्या करनी पड़ेगी, 40 प्रतिशत कम यानी 60 लिखना पड़ेगा, यही है 40 परसेंट कम, ठीक है। और एक की आय में इन्होंने कहा 25 प्रतिशत की वृद्धि होती है, तो यानी कि यहाँ 15 बढ़ गया, और बी की आय में 40 प्रतिशत की वृद्धि होती है, यानी यानी यहाँ 40 बढ़ गया, तो टोटल बढ़ा कितना, 55 बढ़ा है टोटल, कितने पे, 160 पे, 55 बाई एक सौ साठ इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो जीरो जीरो यहाँ से काटे, जीरो ये कटा, ये हो गया पाँच और ये हो गया आठ, पाँच पचे पच्चीस, पाँच पाँच पचे पच्चीस, दो सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर बाई आठ बराबर चौंतीस पॉइंट तीन आठ, आसान सा है, ठीक है। तो लेस देन और मोर देन में कुछ नहीं है, बेसिकली आपको पूरे जितने भी बड़े क्वेश्चंस हैं उस सारे क्वेश्चंस में हमने जो है अब तक के अपडेटेड क्वेश्चंस को लेकर भी देखा है कि इसमें से को बहुत ध्यान में रखना है। जब तक आप से ध्यान में नहीं रखते तब तक आपको क्वेश्चंस जो है वो नहीं बन सकता। जहां से से स्टार्ट होता है वहीं से आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चंस की शुरुआत करनी पड़ेगी। Thank you very much.